बाइनरी का मतलब होता है वो कंपाउंड जिसमें केवल दो एलिमेंट हों, जैसे एक्स और वाई दो एलिमेंट हों, इनको मिलके जो कंपाउंड बनेगा उसे बाइनरी कंपाउंड कहते हैं। स्टेबल बाइनरी कंपाउंड्स जो बनेंगे Lithium और oxygen की हेल्प से। हमें बेसिकली एक तो उसने ये बता दिया है कि Lithium और oxygen होना है उसमें, ये बात तो क्लियर है कि ये दोनों को मिलके ही होना है। अब हमें जो बेसिकली ढूंढना है वो ये ढूंढना है कि Lithium के कितने एलिमेंट एटम हों और oxygen के कितने एटम हों। इनके एटम्स का काउंट हमें ढूंढना है। उसने आधी प्रॉब्लम सॉल्व कर रखी है कि ये बता दिया है किस किस को पार्टिसिपेट करना है, बस हमें ये बताना है कि उनके कितने कितने एटम पार्टिसिपेट करेंगे। तो इसको थोड़ा समझ लें, पहले इसका कॉन्सेप्ट समझ लें। Let us से एक्स और वाई एटम की बात हो रही है और वाई एटम ऐसा है जिसे एक इलेक्ट्रॉन चाहिए ताकि वो नोबल गैस बन जाए, और एक्स ऐसा है जिसे एक इलेक्ट्रॉन देना है ताकि वो नोबल गैस बन जाए। तो ये इसको दे के बात बनती है, इसको एक्सेप्ट करके बात बनती है। तो इसका मतलब साफ हो गया कि ये दोनों मिलके एक कंपाउंड बना सकते हैं जिसमें ये दोनों इकट्ठे होंगे और ये अपना इलेक्ट्रॉन उसको दे देगा, उसकी भी स्टोरी पूरी हो जाती है और इसकी भी पूरी हो जाती है। ये है इस स्टोरी में सारा मसला। अब इसको जो ये कितने एटम ये कितने इलेक्ट्रॉन दे सकता है, that is called its valency. ये कितने इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट कर सकता है वो इसकी वैलेंसी है, इसको वैलेंसी बोलते हैं। तो हमें अगर इनकी वैलेंसीज पता हो जाएं, जो हमें पता चल जाए कि ये कितना एक एटम कितना इलेक्ट्रॉन दे सकता है, एक एटम कितने इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट कर सकता है, अगर हमें इनकी वैलेंसीज का पता चल जाता है तो हम ये तुरंत पता लगा सकते हैं कि ये कितने कितने आपस में मिलकर एडजस्टमेंट कर सकते हैं। तो ये है इस बात की story. So let us start solving our question. सबसे पहले आइए Lithium और oxygen पे। जब भी ऐसा क्वेश्चन करना हो तो आपको सबसे पहले इसकी वैलेंसी पता होनी चाहिए। वैलेंसी का पता होने का एक आसान तरीका तो ये है कि आपको उसका ग्रुप नंबर पता हो, वो ग्रुप नंबर उसकी वैलेंसी होगी, या 18 माइनस ग्रुप नंबर उसकी वैलेंसी होगी। जो भी इनमें से छोटा हो वो उसकी वैलेंसी है। तो अगर पहले ग्रुप की बात हो रही है, पहले ग्रुप में जैसे Lithium आता है तो Lithium की वैलेंसी 1 है। Oxygen जो है वो 16वें ग्रुप में आता है तो उसकी वैलेंसी कितनी होगी, अठारह माइनस सोलह दो। तो Lithium की 1 और oxygen की 2। ये तो है एक तरीका उसको समझने का, लेकिन इसको समझने का एक दूसरा तरीका भी है और उस तरीके से हम ये वाला जो लास्ट पार्ट दिया हुआ है ना 71 और वो वाला लास्ट पार्ट इसका, वो उस तरीके से ही सॉल्व होने वाला है। So let us try to understand कि इसको हम कैसे हम Lithium का दूसरे तरीके से इसका वैलेंसी पता लगा सकते हैं। तो Lithium को अगर मैं लिखता हूँ, Lithium का जो कॉन्फ़िगरेशन है वो होता है हीलियम टू एस वन। ये आप बना ही लेंगे।
इसका मतलब ये है कि ये जो हीलियम है, अगर ये अपना एक इलेक्ट्रॉन छोड़ देता है, एस वन का एक इलेक्ट्रॉन छोड़ देता है, तो ये वापस एक नोबल गैस बन जाता है। सो यहीं से कंक्लूड हो सकता है कि Lithium जो है इसकी वैलेंसी है एक, इसको आप यहाँ लिख लीजिए। अगर मैं अब oxygen की बात करूँ, oxygen का मैं यहाँ लिख देता हूँ, वो होता है इसका configuration helium, helium two S two two P four. यहाँ से मुझे पता चल रहा है कि जो पी शेल है, पी सब शेल है, इसमें मुझे चार तो ऑलरेडी हैं, अगर मैं इसमें दो और डाल दूँ तो ये पूरी हो जाएगी, और दो, छः और दो आठ, तो ये पूरा हो जाएगा। इसका मतलब है कि एक oxygen जो एटम है उसको दो इलेक्ट्रॉन चाहिए और इसकी वैलेंसी दो मानी जाएगी, तो इसको हम दो लिख लेते हैं। अब हमें अगर अब ये पता लगाना हो कि इसके कितने चाहिए और इसके कितने चाहिए, वैसे तो आप बुझारत इसको ऐसे पजल करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि Lithium के दो चाहिए, दोनों एक एक इलेक्ट्रॉन दे देंगे, उनकी स्टोरी पूरी हो जाएगी, और इधर oxygen जो है इसको दो इलेक्ट्रॉन चाहिए, इसकी भी पूरी हो जाएगी, यानी कि all the three of them will be okay, will be happy. ये तो एक इसका तरीका है जो थोड़ा सा कई बच्चों को कॉम्प्लेक्स लग सकता है। इसका छोटा तरीका ये है कि इनकी वैलेंसीज आप टॉप पे लिखिए, जैसे मैंने यहाँ लिख दी है वन एंड टू, फिर इनको करिए आप क्रॉस, इनको क्रॉस करिए तो Lithium के नीचे क्रॉस होके वो टू नीचे आ जाएगा और oxygen के नीचे वन आ जाएगा, उसको हम नहीं लिखेंगे, तो एल आई टू ओ जो है ये इसका यहाँ पे कंपाउंड बनता है। ये इस तरह से ये आपको वैलेंसी ढूंढ के, या तो उसको वैलेंसी को आप ग्रुप के हिसाब से ढूंढ लें या इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन के हिसाब से ढूंढ लें, जैसा भी इजी लगे। तो इसकी जो वैलेंसी का मसला है सारा ये। तो अब हम आगे बढ़ते हैं अपने जो नेक्स्ट पार्ट की तरफ। नेक्स्ट ये तो इसका हम लिखेंगे सोल्यूशन कि L I two O will be an ionic compound. ये आयनिक कंपाउंड है क्योंकि Lithium पूरे के पूरे इलेक्ट्रॉन अपने दोनों अपने हटा देता है और वो oxygen को दे देता है। जो Lithium है इसकी जो इलेक्ट्रॉन आयोनाइजेशन एंथैल्पी है, जो आयोनाइजेशन एंथैल्पी है वो बहुत कम होती है, तो ये अपने इलेक्ट्रॉन इजीली पूरे के पूरे हटा सकता है। मेटल है, पूरे के पूरे इलेक्ट्रॉन अपने डोनेट कर सकता है। ये पूरी डोनेशन कर देता है, कंप्लीट ट्रांसफ़र कर देता है। इधर oxygen है, नॉन मेटल है, इसकी इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी बहुत नेगेटिव है, तो ये उनको हंस के एक्सेप्ट भी कर लेता है। This is a complete transfer. तो कंप्लीट ट्रांसफ़र हमेशा आयनिक बॉन्ड बनाता है। So this is called an ionic bond, ये हमें पता भी है और यहाँ लिख दें तो उसके मार्क्स आपको थोड़े बेटर मिल जाएंगे। इसके आगे है Magnesium और nitrogen. Magnesium ग्रुप टू में आता है तो वहीं से हमें पता चल जाएगा कि इसकी वैलेंसी टू है।
nitrogen जो है वो आखिर में जाके पंद्रहवें ग्रुप में आता है तो अठारह माइनस पंद्रह तीन हो जाता है। क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए M G three N two ये इसका आंसर बन जाएगा। अगर इसको मैंने इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन से करना है तो Magnesium की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आपको पता होनी चाहिए या आप ढूंढ ही लेंगे कि वो नियॉन के आगे, वो नियॉन के आगे टू एस टू होगा तो ये Magnesium का जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आ जाता है। तो ये दो इलेक्ट्रॉन छोड़ देगा तो यहीं से आपको ये पता चल रहा है कि ये इसका वैलेंसी टू है। और इसके साथ nitrogen है तो nitrogen का अगर मैं इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखूंगा वो होता है हीलियम के साथ two S two two P three. ये तीन इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट कर सकता है, Magnesium दो इलेक्ट्रॉन डोनेट कर सकता है, तो nitrogen की वैलेंसी तीन, Magnesium की दो। तो अगर मैं इनको क्रॉस कर दूंगा M G three N two ये आंसर बन जाएगा। तो इसका answer M G three N two and this is known to be a covalent bond. अब इसके आगे हम अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, Aluminium और iodine. जो Aluminium है इसका वैलेंसी होगा तीन और जो iodine है इसका वैलेंसी होता है एक। ये इसका जो थर्ड ग्रुप में आता है और ये आपका जाके सेवनटीन ग्रुप में आता है। ये तीन हो गई, इसकी eighteen minus one, eighteen minus seventeen, one हो गई। क्रॉस मल्टीप्लाई करिए ए एल आई थ्री, ये कंपाउंड बनता है। अगर मैंने इसी को आ, उसकी कॉन्फ़िगरेशन के हिसाब से करना होता तो Aluminium का कॉन्फ़िगरेशन आप ढूंढ ही लेंगे, वो एन नियॉन से बनेगा थ्री एस टू और थ्री पी वन। ये आपका नियॉन से इसका three S two three P one आ जाता है। सो, इसका वैलेंसी बन जाएगा तीन Aluminium का। ये ग्रुप पंद्रह में होता है, पंद्रह में होने से अठारह माइनस पंद्रह तीन और ये इसकी वैलेंसी तीन बन जाएगी। और iodine जो है वो सेवनटीन ग्रुप में होता है तो एटीन माइनस सेवनटीन इसकी वैलेंसी वन बन जाएगी। तो ये तीन डिलीट डोनेट कर सकता है, तो हम इसको लिख सकते हैं A L three I one. Cross multiply करिए Aluminium triiodide. ये इस टाइप से इसका जो आंसर Aluminium triiodide इसका जो आंसर है वो बनेगा। इसके बाद हम नेक्स्ट पार्ट पे चलते हैं Silicon और oxygen. Silicon और oxygen के लिए हम Silicon का हमें पता है कि वो कार्बन वाले ग्रुप में आता है तो इसका जो वैलेंसी है वो फोर होगा और oxygen का वैलेंसी हमें टू पता है। इनको करिए cross multiply S I two O four, इनको शॉर्टेस्ट टर्म्स में ले आइए एस आई ओ टू, ये इस टाइप का ये इसका कंपाउंड बनेगा। और इसका हम अगर आंसर लिखेंगे S I O two is a covalent bond, ये इस पार्ट का आंसर आपका S I O two silicon dioxide.
अब आगे चलिए पी और एफ पे, Phosphorus और fluorine पे। Phosphorus जो है इसका अगर आप देखेंगे तो ये nitrogen वाले ग्रुप में आता है, तो ये थर्ट, अ, पंद-, अ, पंद्रह होता है, तो अठारह में से पंद्रह गए तीन, इसका तीन है valency. This is fluorine is a halogen, इसकी एक वैलेंसी है, तो अगर आप इसको वैसे करेंगे तो ये पी एफ थ्री इजीली बन जाएगा। लेकिन हम Phosphorus का अगर हम इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखेंगे तो वो बनता है नियॉन के साथ थ्री एस टू और थ्री पी वन। ये इस टाइप से आपका Phosphorus का three P three, three P three बनता है। तो ये तीन इलेक्ट्रॉन जो है ये इजीली अपने एक्सेप्ट करके स्टोरी अपनी पूरी कर सकता है। तो Phosphorus is in the same group as nitrogen, fifteenth group, अठारह में से पंद्रह तीन, और पी एफ थ्री जो है वो कंपाउंड इसका बनता है। और अब जो आखिर में आता है आपका वो है सेवेंटी वन वाला, ये सेवेंटी वन और fluorine का। जहाँ तक fluorine का सवाल है ये है हेलोजन, तो इसको तो मैं एक लिख लेता हूँ। अब ये सेवेंटी वन की बात आती है। सेवेंटी वन का ना तो मुझे कंपाउंड पता है ना इस तरह मुझे ग्रुप ढूंढा जाएगा। उसका बेस्ट वे ये है कि मैं इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन एक बार लिख लूँ। तो अगर आप इसकी थोड़ी कोशिश करेंगे तो ये जीनॉन के साथ आ जाएगा X E six S two four F fourteen, ये फोर एफ फोर्टीन आएगा और फाइव डी वन आएगा। तो ये इसका कॉन्फ़िगरेशन आप लिख ही लेंगे, ऑफ बाउ से बना लें। और ये एस टू जो है ये दो डोनेट कर सकता है, ये फोर्टीन है, ये पूरा भरा हुआ है, यहाँ से ये वन डोनेट कर सकता है। तो इसकी जो वैलेंसी हो जाएगी वो टू प्लस एक थ्री डोनेट करने की वैलेंसी हो जाएगी, it will be able to donate three electrons. और ये fluorine जो है ये एक इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करता है, it is the most electronegative. तो इस केस में जो हमारा कंपाउंड बनेगा सेवेंटी वन जो है, वैसे ये ल्यूटेटियम होता है, एल यू एफ, यहाँ पे थ्री उधर चला गया, ल्यूटेटियम ट्राइफ्लोराइड। ये इस टाइप से ये आपको क्वेश्चन सारा का सारा करना है। Thank you.